हेलो फ्रेंड, आज हम बनाने वाले हैं सूजी के अप्पे। सूजी के अप्पे खाने में बहुत ही हेल्दी है क्योंकि इसमें हमने बहुत सारी सब्जियां डाली है और तेल का बहुत कम यूज़ किया है। तो आप उसे सुबह के नाश्ते में या बच्चों के टिफ़िन के लिए बना सकते हैं। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। सूजी के अप्पे बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कप सूजी लिया है और एक कप हम इसमें दही डाल देंगे। वही कप से हम इसमें एक कप पानी डाल देंगे। पानी और दही को हम सूजी के साथ अच्छे से मिला देंगे। स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे। अच्छे से मिलाकर हम इसको आधा घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे फूलने के लिए। आधा घंटे बाद हमने ढक्कन हटाया, हमारी सूजी जो है अच्छे से फूल चुकी है। अब हम उसमें डाल देंगे आधी चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच डाल देंगे मिर्च पाउडर और आधी चम्मच हम डाल देंगे इसमें काला नमक। और हमने कुछ सब्जियां लिया है, एक शिमला मिर्च, एक प्याज, करी पत्ता, दो हरी मिर्च, एक टमाटर, एक चम्मच अदरक का पेस्ट और दो चम्मच लिया है हरा धनिया का पत्ता। सारी सब्जियां हमने एकदम बारीक काट लिया है। सारी सब्जी हम इसमें डाल देंगे, अच्छे से मिला दे। अब हम उसमें डाल देंगे आधी चम्मच इनो। अगर आप उसमें इनो डालना नहीं चाहते हैं तो आप इसमें बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं। बैटर हमारा रेडी है। अब चलते हैं अप्पे बनाने के लिए। अप्पे बनाने के लिए हमने यहाँ एक अप्पा पैन लिया है। इसमें हम थोड़ा सा तेल डाल देंगे। तेल को हम अच्छा सा गर्म होने देंगे। तेल अच्छा गर्म हो जाए तब हम उसमें राई डाल देंगे। अब हम उसमें जो हमने बैटर तैयार किया है वो डाल देंगे। गैस की फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। ढक्कन को बंद कर देंगे और चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। पाँच मिनट बाद हमने ढक्कन हटाया। अप्पे को हम ऐसे पलट देंगे। देखिए बहुत ही अच्छी तरह से हमारे अप्पे सीख चुके हैं। सारे अप्पे को हम ऐसे पलट कर हम उसको फिर से तीन से चार मिनट तक पकाएंगे। देखिए सारे अप्पे हमारे पक चुके हैं। अब हम उसको प्लेट में निकाल देंगे। अप्पे खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, आप उसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। सेम प्रोसेस से हम सारे अप्पे बना लेंगे।
अप्पे में आपको जो सब्जियां पसंद है वो आप इसमें डाल सकते हैं। देखिए सारे अप्पे हमारे पक चुके हैं। अब हम उसको एक सर्विंग प्लेट में ले लेंगे। आप उसे कोपरा की चटनी या हरी चटनी या टोमेटो केचप के साथ सर्व करें। जो चटनी आपको पसंद है इससे साथ आप उसे सर्व करें। ये सभी चटनी के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। आज की रेसिपी आपको पसंद आई तो प्लीज़ मेरी रेसिपी को लाइक करें, शेयर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।